Hello all, this is Kumar Chandan, welcome to Stock Fixers. अभी हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं, Option chain analysis करने वाले हैं midcap Nifty का, जो आप देखेंगे कि जिसकी क्लोजिंग हुई है 9200 के ऊपर। आज इसकी एक्सपायरी थी, तो हम लोग नेक्स्ट एक्सपायरी जो एटीन सितंबर की है उसके Option chain का डिस्कशन करेंगे और फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कि midcap Nifty पे सेंटीमेंट क्या चल रहा है, ट्रेडिंग रेंज इसकी क्या हो सकती है, पिवट स्ट्राइक क्या है, क्या ट्रेंड है, और आगे देखेंगे कि मार्केट में इस पे ट्रेडर्स क्या कर रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले आप अगर चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो अंत तक देखिएगा क्योंकि काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं क्लोजिंग। अगर आप midcap Nifty को देखेंगे तो इसकी क्लोजिंग हुई है 9200 के ऊपर और जैसे कि हम लोग बात कर रहे हैं एटीन सितंबर की एक्सपायरी की हम लोग अभी फ़िलहाल बात कर रहे हैं। अब हम लोग चलते हैं और फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि कहाँ हमें रेसिस्टेंस मिल सकता है इसके Option chain के हिसाब से। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम लोग कॉल पोजीशन को देखें। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे, आपको दिखाई पड़ेगा three lakh three thousand two hundred twenty four lots का ओपन इंटरेस्ट आपको यहाँ पे दिखेगा। और यहाँ पे एडिशन की बात करेंगे तो two thousand nine hundred sixty two lots का ओपन इंटरेस्ट एडिशन देखने को मिला है। स्ट्राइक अगर देखेंगे तो नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड का स्ट्राइक है। इसके बाद आप इस जगह अगर देखें तो one lakh sixty two one thousand sixty two lots का ओपन इंटरेस्ट। आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि इसके Option chain पे हमें कहाँ रेसिस्टेंस देखने को मिल सकता है और जिसके लिए ज़रूरी है कि हम लोग कॉल पोजीशन को फाइंड आउट कर ले। तो यहाँ पे आएंगे तो इस जगह देखेंगे 3200 लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट आपको खड़ा मिलेगा, 2900 लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट एडिशन है और 9200 का ये स्ट्राइक। इसके नीचे अगर यहाँ पे गए तो यहाँ पाएंगे कि वन one thousand sixty two lots का ओपन इंटरेस्ट आपको यहाँ पे खड़ा मिलेगा और करीब वन थाउजेंड लॉट्स के आसपास का एडिशन आज के आज हुआ है और नाइन थाउजेंड टू फिफ्टी आपका ये स्ट्राइक है। इसके बाद इस जगह अगर गए तो आपको मिलेगा वन थाउजेंड फोर हंड्रेड लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट खड़ा और वन थाउजेंड फोर हंड्रेड लॉट्स का एडिशन आज के आज ही हुआ है। और यहाँ पे अगर गए तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का ये आपका स्ट्राइक है। तो यहाँ अभी जितने भी डेटा आपको ऑप्शन चेन के ऊपर दिखाई पड़ रहे हैं उससे तीन चीज़ें निकल के आ रही है, तीन रेसिस्टेंस निकल के आ रहे हैं। जो स्ट्रॉन्गेस्ट तो दिखा रहा है कि नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड का है, उसके बाद नाइन थाउजेंड टू फिफ्टी और नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का। तो ये तीन स्ट्राइक है जो हमारे लिए रेसिस्टेंस का काम करेंगे, जिसे हमें मार्क कर लेना चाहिए। दूसरी तरफ जाएंगे और देखेंगे कि हमें सपोर्ट कहाँ देखने को मिल सकता है। तो इस जगह देखिए two thousand six hundred fifty one lots का ओपन इंटरेस्ट खड़ा है, टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट एडिशन आज के आज टोटल हंड्रेड परसेंट एडिशन आज ही हुआ है। और ये आज एक्सपायरी था तो नेक्स्ट एक्सपायरी का हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, तो थोड़ा सा डेटा इस पर कम नज़र आ रहा है। तो ये स्ट्राइक है आपका नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड का। इसके नीचे अगर जाएंगे तो आप देखेंगे इस जगह पे नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड पे हमें आपको टू थाउजेंड लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट खड़ा मिल रहा है और अठारह सौ लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट एडिशन देखने को मिल रहा है। नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड का स्ट्राइक है। अब अगर बात करें कि ट्रेडिंग रेंज क्या हो सकती है आपके मिडकैप निफ्टी के ऊपर, तो नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड से नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक का रेंज इस पर दिखाई पड़ रहा है। नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड से नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक का रेंज दिखाई पड़ रहा है, वह है आपका नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड का स्ट्राइक। नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड के स्ट्राइक पे आप देखेंगे इधर कॉल राइटर्स थ्री थाउजेंड के आसपास, थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास दिखाई पड़ रहे हैं और उतने ही ज़बरदस्त आपको पुट राइटर्स भी यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं। पुट में पोजीशन उतने ही ज़बरदस्त दिखाई पड़ रही है। तो यह एक मेक और ब्रेक लेवल है। इसके ऊपर हम रहेंगे, इसके ऊपर रहेंगे तो हम लोग पॉजिटिव रहेंगे और nine thousand two twenty five, nine thousand two twenty two fifty, nine thousand two seventy five और थ्री हंड्रेड तक के लेवल देखेंगे। इसके नीचे फिसलेंगे तो nine thousand one seventy five, one fifty और वन हंड्रेड तक के लेवल हम लोग देख सकते हैं मिडकैप निफ्टी के ऊपर। तो ये मेक और ब्रेक लेवल है, इसको आपको ध्यान रखना चाहिए। और अब देखते हैं कि हमें चेंज के ऊपर क्या पोजीशन दिखाई पड़ रहा है।
तो चेंज के ऊपर अगर पोजीशन देखेंगे तो यहाँ पे जिस हिसाब से चेंज दिखाई पड़ रहा है इसका एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी देखेंगे, लेकिन फिलहाल हम लोग ऑप्शन चेन से फाइंड आउट कर सकते हैं कि यहाँ पे जो पोजीशन हमें दिखाई पड़ रहा है वो बता रहा है कि यहाँ पे हमें कॉल बाइंग होते हुए नजर आया है, यहाँ पे हमें कॉल बाइंग होते हुए नजर आया है। दूसरी तरफ देखेंगे कि यहाँ पे हमें पुट राइटिंग होते हुए नजर आई है। तो ये दोनों ही पॉजिटिव साइन है। यहाँ हम लोग देखेंगे कि Midcap Nifty का ट्रेंड पे ऑप्शन चेन पे एक्चुअल में कैसा बिल्डअप हो रहा है और वहीं से ट्रेंड फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। तो अगेन देख लें एक बार एक्सपायरी, हम लोग इतनी सितंबर की एक्सपायरी की बात कर रहे हैं। और एक चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे कि आप इधर जाइए तो आपको यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ेगा। आप देखिए यहाँ से आपको 300 तक लॉन्ग बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ रहा है, जो हम लोग कॉल साइड में भी बात कर रहे थे कि यहाँ पे लॉन्ग होते हुए मतलब बाई होते हुए, कॉल बाई होते हुए नजर आया है। दूसरी तरफ हम लोगों ने बात किया कि वहाँ पे आपको पुट राइटिंग होते हुए नजर आया है। तो ये है कि इंडिकेशन है कि Midcap Nifty पॉजिटिव है और जो भी अगर ये नीचे आता है तो वहाँ पे खरीदारी होते हुए नजर आ रहा है, ये देखने को मिला है। कुछ और इम्पोर्टेंट डेटा है यहाँ पे जो देख सकते हैं। P C R one point two six position, one point two six पे है, कंफर्टेबल पोजीशन में है। मैक्स पेन भी अगर देखेंगे तो वो आपका ये मैक्स पेन 9200 के स्ट्राइक पे है, जो पिवट स्ट्राइक से मैच कर रहा है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल बन के आ रहा है आपका 9200 का स्ट्राइक। इसके ऊपर रहेंगे तो पॉजिटिव, इसके नीचे रहेंगे तो हम लोग थोड़े से नेगेटिव होंगे, लेकिन वो नेगेटिव बाई के लिए यूज किया जाएगा और इसके ऊपर। तो ये ओवरऑल एनालिसिस था, होप आप लोगों को पसंद आया हो। पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। Thank you very much for watching.